जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था को वापस पटरी में लाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने 12 मई को 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज को ऐलान किया था, ताकि कई कारोबारी क्षेत्र और आर्थिक जगत की संस्थाओं की मदद की जा सके। दरअसल सरकार के राहत पैकेज का हमारे ही कुछ लोगों ने इसका मजाक उड़ाया है, तो फिर वहीं जर्मनी ने इसका स्वागत किया है। और हम आपको यहाँ ये बता दें, जर्मन न्यूज़पेपर डाइची वेले ने अपने एक पोस्ट में कहा है, हम देख रहे हैं कि भारत के राहत पैकेज को लेकर वो लोग बिल्कुल भी खुश नहीं होंगे जो तत्काल पैसों की उम्मीद लगा बैठे थे, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। राहत पैकेज को जारी इसलिए किया जाता है ताकि उस देश के लैंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉ यानी कि कानून पर जोर दिया जा सके। और आगे कहा, यह आर्थिक पैकेज उन देश के किसानों के लिए है जो हर मौसम में अपने देशवासियों के लिए दिन रात मेहनत करता है, और ये पैकेज हमारे उन लोगों के लिए है जो देश की तरक्की में योगदान देते हैं, और ये पैकेज उन लोगों के लिए जरूर है जो आने वाले दिनों में भारत को चीन से बढ़कर मजबूत देश देखना चाहते हैं। और आगे अखबार में कहा गया है, अगर सरकार 20 लाख करोड़ लोगों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करती तो देश में कैश की कमी हो जाती, और इसलिए सरकार ने उसे तीन पार्ट में डिवाइड किया है। और आगे जर्मनी का कहना है, भारत एडवांस टेक्नोलॉजी एंड विनिर्माण का बड़ा केंद्र बनता दिखाई दे रहा है, और इसके अलावा भारत इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन में भी अपने हिस्सेदारी में तीन परसेंट तक बढ़ा चुका है। और जब भारत ने इस पैकेज का ऐलान किया तो फिर चांसलर एंजेला मार्कल ने अपने एक बयान में कहा था, इतनी बड़ी आबादी को लेकर भारत ने सिर्फ तीन ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी में जो कर दिखाया वो तेरह ट्रिलियन जीडीपी वाला चाइना भी नहीं कर सका है। और उम्मीद है आने वाले दिनों में चीन के बजाय भारत ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग बनके उभरेगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे ऐसे ही खास खबर देखने के लिए मेरे साथ बने रहे। जय हिंद, जय भारत।